एक समय पर हमारा देश भारत सोने की चिडिया कहलाता था हमारे देश के पास विशव की सरवादिक धन दोलत मौझूद थी यह दोलत कहीं और नहीं बलकि खजाने के रूप में हमारे देश के मंदिरों में भी दमान थी अर्बो आकर्मन और बिटिसों की लूट के बावजूद भी हमारे मंदिरों में आज भी काफी सारी धन दोलत मौझूद है तो चलिए इस वीडियो में भारत के पांच ऐसे मंदिरों के बारे में बताते हैं जो कि विशव के सबसे अमीर मंदिरों में से एक हैं नमबर एक सिरी पदमानाप सवामी मंदिर पदमानाप सवामी मंदिर भारत का सबसे अमीर मंदिर है ये मंदिर त्रीवंत पूरम सहर के बीच में स्थित है इस मंदिर की देख बाल त्रावन कोर के पुरु साही परिवार दवारा की जाती है केरल में स्थित इस मंदिर के खजाने में हीरे सोने के गहने और सोने की मुर्तियां सामिल हैं मंदिर में 6 तिजोरियां स्थित हैं जिन में से केवल 5 को ही खोला गया है रिपोर्ट्स के अनुसार खोली गई 5 तिजोरियों में 17 बिलियन यूइस डॉलर की संपत्ती मोजूद है जो कि भारतिय रुपए में 1,19,000 करोड है अगर खोले गए खजाने की सही कीमत का अंदाजा लगा जाये तो यह है 10 गुना बढ़ जाती है यानि की 170 बिलियन डॉलर जो कि अपने आप में काफी बड़ी रकम है छटी तिजोरी के बारे में कहा जाता है कि उसे एक पराचिर मंतर से बंद किया गया है अगर उसे बिना मंतर खोला गया तो विशों में धन के कान संकट पैदा हो जाएगा रिपोर्ट्स के मुताबिक इस तिजोरी में पांतों तिजोरियों से भी दो गुना जादा खजाना मौझूद है नमबर दो तिरुपुती बालाजी मंदिर सूची में दूसरे स्थान पर आंदर परदेश का तिरुपती मंदिर है भारत में वैशनो संपरदाय का मंदिर तिरुपुती दान के मामले में दुनिया का सबसे अमीर मंदिर माना जाता है इस मंदिर की वास्तुकला देखने लायक है भगत यहाँ पर हर साल 600 करोड रुपे का दान देते हैं तिरुपती मंदिर भगवान वैंके टेशवर को समर्पित है जिनने विशनो जी का आउतार माना जाता है यह मंदिर समुंदर तल से अठाई सो फिट की उचाई परस्तित है सायद आप यह बात आप नए जानते हों कि वर्ष 2010 में तिरुमाला तिरुपती मंदिर में स्टेट बैंक ओफ हिंडिया के पास 1175 किलो सोना जमा था बहुत दिल्चस्प बात यह है कि बाल मुंदन जो कि इस मंदिर में आवशक अनुष्ठानों में से एक है भी एक महतोपूर्ण राजशव उत्पन करने वाली गतिविदी है सूची में तीसरे स्थान पर शिरडी महराष्टर में साई बाबा मंदिर है रिपोर्ट्स के नुसार मंदिर के बैंक के खाते में 380 किलो सोना, 422 किलो चांदी और डोलर पाउंड जैसी विदेशी मुद्राओं के रूप में धन के साथ 7 लगबग 1800 करोड रुपे है 2017 में राम नौमी के अउसर पर अग्याद भगत दवारा 12 किलो सोना दान किया गया था इन सब के साथ ही हर साल लगबग 300 करोड रुपे का दान भगतो दवारा आता है गुजरात का सोमनाथ मंदिर हमेशा देश के सबसे अमीर मंदिरों में से एक रहा है 2025 में महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर पर हमला करके मंदिर को लूटा था और मंदिर के जोतिरलिंग को भी तोड़ा था पर्थम आकर्मन के दोरान सोमनाथ मंदिर से कुल 20 मिलियन दिनार जो की 480 करोड रुपे के बराबर हैं को लूटा गया था मुहमद काशिम फैरिष्टा जो की एक फार्शी राइटर थे उन्होंने बताया कि महमूद गजनवी ने पर्थम आकर्म में पांच मुर्तियां भी सोमनाथ मंदिर से चुराई थी जिन में से परतेक मुर्ति की मतलग वग 50,000 दिनार थी इस सब के बाद महमूद गजनवी ने 16 बार और भार्थ पर हमले किये और सोमनाथ मंदिर को लूटा सूची में पांच में स्थान पर माता वैसनो देवी का मंदिर आता है जो की जम्मू में स्थित है माता वैशनो देवी का मंदिर देश के सबसे पवित्र स्थानों में से एक माना जाता है यह मंदिर भारत में माननेता पराप सक्ती पीठों में से एक है ट्रेवल गाइड टूरिजम के नुसार इस मंदिर में हर साल 500 करोड रुपए की आय होती है जो इस मंदिर को देश के सबसे धनी मंदिरों में से एक मनाती है देश और दुनिया से हर साल लाखों की संख्या में लोग माता वैशनो देवी के दर्शन के लिए आते हैं दोस्तों ये थे भारत के पात सबसे अमीर मंदिर इस सब के अलावा हमारे मंदिरों में शिक्षा भी दी जाती थी हमारे मंदिर हमारे वेदों और संस्कृति का खजाना भी समेटे हुए है नालंदा विसवी डैले की लाइबरेरी जिसे धरमकुंज कहा जाता था उसे बक्तियार खिलजी ने केवल इस कान आग लगवा दी कि उसके बैदों को भारतिय बैदों से जानकारी कम क्यों है आग इतनी भिशंती की लगातार तीन महिने तक पुष्ट्किये जलती रही जो लोग भारत को एक कमजोर अर्थववस्ता बताते हैं उन्हें मैं बतादू कि अंग्रेजों ने 45 ट्रिलियन डोलर यानी की लगबग 3000 लाख करोड रुपए की संपति को केवल भारत से लूटा था बड़े बड़े देशों की इतनी अर्थववस्ता नहीं है जितना हमारे मंदिरों में सालाना दान आ जाता है अगर वीडियो से कोई अच्छी जानकारी पराप्त हुई है तो वीडियो को लाइक वे शेयर कर देना अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना